हलो फ्रेंड स्वागत करता हूँ आपके अपने न्यूज चैनल और न्यूज नेशन में दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफेकेशन बेल को जरूर दबाएं ताकि मैं जब भी नए वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप पर उसका नोटिफेकेशन पोच जाए और आप उस वीडियो को देख सकें तो दोस्तो वीडियो को शुरू करते है जैसा कि आपने थंबलेन को देखा होगा कि कच्चे आलू से बढ़ाएं अपनी त्वेचा की खूपसूर्ती जाने कैसे हिंदी में कच्चे आलू से चेहरे में क्लीनिंग इस्तिराब फेशियल मसाज करके चेहरा चांपदार बना जा सकता है सामान्य तर आलू को अपयोग हम खाने के लिए करते हैं आलू से बहुती स्वाधिस्ट बैंजिन बना सकते हैं आलू खाने के अलावा खूपसूर्ती बढ़ाने में भी मददकार होता है कच्चा आलू हमारी त्वेचा के लिए बहुत फायदेमंद होता है कच्चे आलू से चेहरे में क्लीनिंग इसकरा फेशियल मसाज करके चेहरा चमकदार बनाया जा सकता है सबसे पहले कच्चे आलू को किस ले अब उसे आलू के रस को छान ले अब आलू के रस में दो बून गुलाब जल डाल कर अपनी त्वेचा में लगा ले जब 10 मिनट हो जाएं तो इसे दो ले इस प्रकार से कच्चे आलू से त्वेचा की क्लीनिंग क्लीनिंग क्या जा सकता है इसको करने के बाद तवचा चांकदार हो जाती है अगर आप कच्चे आलू से फेशियल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आलू को छोटे टुपडों में काट ले अब उसमें दो भून नीबू का रस डाले अब इसमें एक चम्मच चंदन का पाउडर या फिर मुलतानी मिट्टे डाल गर उसे मिक्सी में पीस ले आप इस पैक को अपनी त्वैचा में लगा ले पंदरे मिल बाद इस पैक को ठंडे पानी से दो ले ऐसा करने से चेहरे में चमक आती हैं और चेहरे के दाग दब्बे भी खतम हो जाते हैं कच्चे आलू से इस क्रब भी क्या जा सकता हैं इसके लिए दो से तीन चमचे चावल आटा एक चोटा चमच शहद और एक चमच कच्चे आलू के रस को मिला ले इन सबसे एक पेस्ट बन जाएगा इसे हलके हाथों से अपनी त्वेचा में लगाने से त्वेचा को बहुत फायदा मिलेगा इस पेस्ट को लगाने से चेहरे में गिलो आ जाती है और कोई दाग भी नहीं नजर आता ऐसी ही रोचक और इंटरेस्टिक न्यूज के लिए आप हमारे चैनल को सबस्काइब कर सकते हैं आपका अपना चैनल और न्यूज नेशन